अगर आप इस वीडियो को मिस्स करते हैं तो समझ लेजे कि आप अपने एक्जामिनेशन के आंसर सीट में मिस्टेक कर देंगे और आपका रिजर्ट जो है और आपकी महनत वेस्ट हो जाकती है मैं नहीं चाहती कि आपकी महनेस्ट वेस्ट हो इसलिए मैं आपके लिए वीडियो ले के आई हूँ तो प्लीज सब्सक्राइब का बटन दबाएए और वीडियो को लाइक ज़रूर किया रहे क्योंकि ताकि बहुत सारे लोगों तक यह पहुत सके वीडियो क्योंकि यह काफी informative है अगर आपसे भी हो तो आप इसे share ज़रूर कीज़ेगा बात करते हैं इस वीडियो के sponsor है neerajbooks.com की तरफ से neerajbooks neerajbooks जो है वो इगनू के लिए काफी अच्छी helpbook और guidebook आपको provide करते हैं आपकी examinations को मद्यनसर रखते हुए students के लिए special offer लेके आ रहे हैं अगर आप more than 500 की purchasing करते हैं तो आपको flat 50% का instant discount मिल जाएगा और उसे के साथ ही अगर आप मेरा coupon code यूज करते हैं जोगी है रेशम तो आपको additional discount भी मिल जाएगा तो इस offer का लाग उठाने के लिए आप दिये गए इसे वीडियो के description से जाके आप guide book और बहुत सारे assignment purchase जरूर कीजे और ये offer limited समय तक है चली बात करते हैं इतनों के official website में आई गई update के बारे में जो की है आपके इतनों के haul ticket लेकिन मैं haul ticket के बारे में आपको नहीं बताने वारी हूँ ना ही किसे और चीज में आज मैं आपको बताने वाली हूँ वो सारी चीजे जो साहत हरें स्टूडенट को जानना जरूरी है साहत 11 परसेंट और इन चीजों के बारे में आपको कोई भी Юटियूबर आपको इन चीजों के बारे में नहीं बताएगा तो सबसे पहले बात करते हैं, यहाँ पर सबसे important चीज़ है, तो दोस्तों, उमीद है कि आप सबने अपना haul ticket चेक कर लिया होगा, चेक नहीं किया है, तो प्लीज अभी का भी चेक ज़रूर किरें haul ticket के साथ साथ ही कुछ details हैं, जो आपको आपके answer seat में भरनी है सबसे पहले बात करेते हैं कि answer seat में क्या-क्या fulfill करें और क्या-क्या भरनी जाहिए details ताकि आपका जो copy है, वो waste ना हो और आपकी महनत waste ना हो तो बहुत सारी चीजें हैं, अलग-अलग तरीके की चीजें हैं जो आपको जानने की ज़रूरत हैं, तेकि बहुत simple से चीजें हैं, दो मिनिट का वीडियो है आपसे ज़रूर देखिएगा सबसे पहले बात कर लेते जो आपके सवाल होती हैं, तो वो सवाल कुछ इस तरीके से हैं, कि answer seat में कौन से detail भरें, और answer seat में margin देना है या नहीं, उत्तर पुस्तिका में कहां हस्ताक्षर करें, एगनो के जो answer seat है, उसे कैसे लिखें, एगनो के जो answer seat है किस भासा में लिखन सबसे पहले मैं बात करना चाहती हूँ, आप सब में से आप हर एक student, जो कि एक अगर serious student है, aspirant है, जो अपने course code को लेकर या अपने program को लेकर सच में aware है, तो आप अपना program का code जरूर लिखे, यानि आपका course code क्या है, प्रोग्राम क्या है, उसे जरूर लिखे, कि आप कौन सा course इगनू से कर रहे हैं, तो उमीद है कि आप सब कमेंट कर चुके होंगे अभी तरह, जरूर से जरूर कमेंट कीज़े, और आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं, ये भी जरूर कमेंट कीज़ेगा, मैं आपके कमेंट का वेट करोंगे, यहाँ पर बात करते हैं कि अगर आप अटेशनल पीज भी उसमें अटेच करना चाहें, फिर भी आपको अटेच करने नहीं दिया जाएगा, इसलिए आपको सिफ एक, यानि कि तीस पेजों की एक अंसर सीट होती है, उसे आपको पूरा फिल फिल करना है, जितना भी आपके कोस्टन से, सबसे इंपोर परमांग संख्या, यानि कि इन्रॉल्मेंट नंबर, 9 डिजिट का या फिर 10 डिजिट का जो आपका इन्रॉल्मेंट नंबर होता है, उसे फिल करना है, अगर आप इस बार आपको ये बताया गया है, जैसे कि मैं आपको हॉल टिकेट में दिखा देती हूँ, कि यहां फिल ये फर्स्ट वाला जो नोट है, उसे ज़रूर पढ़िएगा, इसमें ये कहा गया है कि अगर आपका हॉल टिकेट, अगर आपका जो अंख है, वो 9 डिजिट से ज्यादा का है, तो 10 डिजिट का है, तो पूरा फिल अप कीजिए, जो बॉक्स इंटी, यानि खाली रह जाता है, उस पर क्रोस का साइन कर देजिए, जैसे कि यहां पर किया हुआ है, क्रोस के साइन करने से ये पता चल जाएगा, कि आपका नमबर जो छुटा हुआ नहीं है, ऐसे आपको सारी इंस्ट्रक्शन जो सेंटर पे है, वो बताई चाहेगी, बट उसकी कोई गारेंटी नहीं है, क्योंकि आप कोई पांस साल के बच्चे नहीं है, आप ग्रेजवेट कर रहे हो, तो अमीद है कि आप सबको यह साइड डीटेप पहले से पता होने प्चाहिए, नमबर टू है कि आपको यहां पर इंडॉल्मेंट नमबर वर्ड में लिखना है, वर्ड में किस तरीके से अगर आपको इंडॉल्मेंट नमबर है 2, 3, 5, तो आपको यह 2, 3, 5, 6, 7, छोड़े-छोड़े स्मॉल लेटर में आपको यहां पर वर्ड में लिखने है, सब्दों में, इंगलिस लेटर में, ठीक है, उसके साथ आपको बता दूँ यहां पर आप जिस एग्जामेशन लिखना है, वो आपको होड़ेकेट में आपको दिया हुआ रहेगा, आप उसी को भरिएगा, यह नहीं कि आप अपने स्टाइड़ी सेंटर का पोड वहाँ पर डाल दें, ठीक है, उसके साथ आपको यहां पर देना है, उसके पाद आपको यहां पर देट लिखना है, यान Program Code & Course Code में, लोग काफе हैं यहाँ पर refuse होते हैं. Program Code, क्या होता है? Program Code, जैसे कि आप BA कर रहे हैं, BCA कर रहे हैं, MCEA कर रहे हैं, MSO कर रहे हैं, कोई भी आपका जो 것은 Course है, Program है, उसका रहे हैं, और उसके क्यूद जो सब्जेक्ट आते हैं, उसे कोर्स कोड कहते हैं, उमीद है कि आपको यहां समझ आ गया होगा इतने डीटेल के साथ जब मैं बता रही हूं, उसके साथ आपको कोर्स का टाइटल, यानि कि जिसे MSO 03, MSOE 004 लिखा हुआ है, यानि कि उस सब्जेक्ट का टाइटल क्या है, वो Urban Sociologist ने इसने लिखा है, इसी एक हेडिंग नहीं होती है, कि आपके सब्जेक्ट का हेडिंग क्या है, जैसे आप Chemistry जाहते हो, तो आपका है कि आप Chemistry में या फिर Physics में आप लाइटिंग का सब्जेक्ट पर तो आपका लाइटिंग सब्जेक्ट है, उसी तरीके से यहां पर आपका जो कोर्स का इससे लिख रहा है तो English लिखे, अब यहां पर important बात है कि आगे क्या करें, यहां तक आपको करना है, उसके आगे यहां पर एक invigilator का sign होता है और एक आपका sign, तो अपने sign पे ही अब अपने signature को करें, इससे बाहर ना करें, और उसके साथ invigilator यानि कि जो आपर करते हैं, उसके साथ यह भी याद रखे कि यहां पर एक stamp जरूर लगेगा, वो stamp लगता है एक नूप के invigilator दवारा, तो जब तक sign और invigilator का stamp ना लगे, आप बिल्कुल भी hall छोड़के मत आईगे, examination hall से आउट मत होईए, यहां पर इसके बाद आपको examinations के बाद आपको एक्स्ट्रा आपको marking करनी है, कई बाद जो student होते हैं, वो extra marking कर देते हैं, इसको वाज़े से उनका जो है, जो है negative marking हो जाता है और उनका result जो है नहीं आता, ठीक है, उसके साथ मैं और भी detail आपको बतागी हूँ कि copy में margin छोड़नी है नहीं, देखें, इनों को copy कुछ इस त कर दिया, क्योंकि ऐसे में आपको marks जो है negative मिल सकते हैं, तो उमीद है कि आपको ये video पसंद आई होगी, सारे detail मैंने आपको बताया, मिलते हैं next video पे, जहां पे आपको मैं बताओंगी कि आखिर कितने marks secure करें, कि आपका result positive आए, आपका result में आप pass हो जाए, तो कई ऐसे student है, जिनको पता ही नहीं है कि कितने marks उनके course में आना चाहिए, और वो भी तरीका बताओंगी कि आपको अपने अच्छे से marks obtain कर सके, कम से कम समय में तयारी के साथ, मिलते हैं next video में, thank you so much, video को like ज़रू करें